दोस्तों कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे हुँगे स्वागत है आप सब का एक बार फिर से डिप्लोमा होल्डर्स पर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नैसनल हेल्थ सिस्टम रिसोर्च सेंटर नई दिल्ली की तरफ से सिविल और एलेक्रिकल इंजिन्यर्स के लिवेकेंसी आई हुई है यहाँ पर आपकी डारेक्ट भरती रहेगी सैलरी यहाँ पर आपको काफी अच्छी मिलने वाली है औल अवर इंडिया के कंजिडेट पर अपलाई कर पाएंगे बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिसकस करेंगे उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फोर्म में आपको जौब सब्देट मिलते रहें इसके साथ ही आप टेलिग्राम चै सेनियर कंसल्टेंट के लिए और दूसरी वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहेगी कंसल्टेंट के लिए आगे आपको बताया है स्वास्थायम परिवार कल्यान मंत्राले की ओर से राष्ट्रिय स्वास्थ प्रनाली संसाधन केंद्र नई दिल्ली विशत धुरूप से अनुबं कंसल्टेंट सिविल के लिए अगर आपने किसी भी मानेता प्राप्त विस्विद्या लिए या संस्थान से सिविल इंजिनरिंग में मास्टर डिग्री की है और इसके साथ ही आपके पास मिनिमम एट यर कवर के एक्सपिरियंस से आप यहाँ पर इलिजिबल रहेंगे और इस पोस्ट में अपलाई करने के लिए मैक्सिमम एज इमिट यहाँ पर आपकी 64 रखी गई है अब बात करें आपके पेलेवल के बारे में तो सीनियर कंसल्टेंट को सेलरी यहाँ पर 90,000 रुपे से लेकर 1,50,000 रुपे प्रतिमन तक मिल जाएगी और कंसल्टेंट इंजिन सीनियर सीविल को सेलरी यहाँ पर 60,000 रुपे से लेकर 1,20,000 रुपे प्रतिमन तो जो भी दोस्ट हमारे इन पोस्टों में सेलेक्ट होते हैं तो वर्क लोकेशन यहाँ पर आपकी नई दिल ली रहेगी बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में तो अप्लाई प् आपको वीडियो के description में मिल जाएगा form online होने आपके शुरू हो चुके हैं और last date यहां पर आपकी एक अगस्त रहेगी अब बात कर लेते हैं आपके work के बारे में तो यहां पर आपको बताया है विक्रेताओं system integrators और राजियों के साथ पृत दिन आपको समवने इस्थापित क माध्यम से परियुजनाओं की निग्रानी करनी है अस्पताल सेवाओं के लिए विश्ष्टा में सहायक करना है प्रिंसिपल लीड कंसल्टेंट इंजिनियर की सहायता करना है अगली वेकेंसी यहां पर रहने वाली है electrical engineers के लिए यहां पर आपको बताया है essential qualification में अगर आप पर आपको साच हजार रुपे से लेकर एक लाख बीस हजार रुपे प्रतिमंत मिल जाएगी तो अगर आपने भी भी टेक किया है इन ब्रांचों में और minimum आपके पास इतना experience है आप इनके लिए interested होते हैं eligible होते हैं apply लिंक आप लोगों को वीडियो के description में मिल जाएगा तब तक के लिए thank you शुक्रिया